Hello everyone, good morning guys, have a beautiful day. आप सबका दिन बहुत बढ़िया जाए। Welcome. इस रीडिंग में चेक करेंगे आपके पर्सन की feelings आज क्या होगी, उनका मॉर्निंग थॉट्स क्या है, आज सुबह क्या सोच रहे हैं आपके बारे में, आपके रिश्ते के बारे में, क्या है उनका थॉट्स, feelings, और क्या कोई एक्शन लेंगे आज के दिन, क्या आपको कोई एक्शन देखने को मिलेगा उनकी तरफ से, चेक कर लेते हैं। ओके, तो ऑल साइंस है, रीडिंग आपसे मैच हो भी सकती है, नहीं भी हो रहा है तो ले से, नहीं हो रहा है तो कोई बात नहीं। तो चलिए उनको अपने माइंड में ज़रूर रखिए जिनके भी बारे में आपको जानना है। उस पर्सन का मॉर्निंग थॉट्स क्या है, क्या सोच रहे हैं आपके बारे में आपके पार्टनर, क्या है उनकी मॉर्निंग feelings. ये कार्ड आना चाह रहा है, टावर और मून, ठीक है। तो आपके पर्सन आप दोनों के बीच जो हुआ है पास्ट में, ठीक है, जो शुरुआत से लेकर अंत तक, क्योंकि टावर के कार्ड को मुझे यही दिखाई दे रहा है, डेथ के कार्ड से यही लग रहा है कि अभी इस वक्त आप दोनों के बीच प्रॉब्लम चल रही है। ओके, दूरियां आ गई है, नो कॉन्टैक्ट में हो, बिल्कुल सेपरेट हो। ओके, तो इस पल को, उस मोमेंट को, और जो आज का पल है, जो आज का सिचुएशन है, जो पहले था, जो अब है, इसके बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। ओके, ये पर्सन मुझे मायूस दिखाई दे रहे हैं, उदास दिखाई दे रहे हैं। ओके, इनको ऐसा लग रहा है कि जो कुछ भी आप दोनों के बीच हुआ है किसी तीसरे का हाथ रहा है। अगर ये पर्सन किसी के भड़काने में आए थे या किसी के कहने पर, किसी के बातों में आए थे, ऐसा कुछ किया था, आपका जो रिलेशनशिप है, इतना ब्यूटीफुल रिलेशनशिप को इस पर्सन ने किसी के बातों में आकर बिगाड़ा। इन्होंने जो डिसीजन लिया, इनका खुद का फैसला नहीं था, किसी और का सुन, किसी और का सुनकर इन्होंने ऐसा किया, तो अब बहुत पछता रहे हैं। ओके, ऐसा भी हो सकता है कि इस पर्सन ने पहले आप पर शक किया, ओके, ट्रस्ट इशू था इस पर्सन को, या आप दोनों के बीच ट्रस्ट इशू था, इस पर्सन ने आप पर शक किया, भरोसा नहीं किया, या आपने भरोसा नहीं किया इन पर, आप दोनों के बीच ट्रस्ट इशू था। ओके, तो ये पर्सन डिसअपॉइंट है कि आप दोनों के बीच जो रिश्ता खराब हुआ है उसका वजह कोई तीसरा भी है, और आज ये, ये पर्सन जान गए हैं कि किन की वजह से आप दोनों का ब्यूटीफुल रिलेशनशिप बिगड़ा, किन के वजह से। और ये जो आप दोनों के बीच दूरी आई है, अभी भी कुछ लोग हैं जो कि फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहे हैं इस दूरी से, इस सेपरेशन से। आप दोनों के बीच जो दूरी आई है उससे काफ़ी सारे लोग फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहे हैं और काफ़ी सारे लोगों ने ऑलरेडी फ़ायदा उठाया है इस दूरी का।
ठीक है, इसके बारे में आपके पर्सन सोचते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। आज सुबह बहुत उदास हैं ये पर्सन, ठीक है। इनके ख्याल में वही वही पल घूम रहे हैं जब आप दोनों के बीच लड़ाई झगड़ा हुआ, जब इन्होंने डिसाइड किया इनको ब्रेकअप करना है या दूर जाना है, या आपने किया आप दूर गए, जब आप दोनों के बीच लास्ट टाइम बातचीत हुआ, वो पल इस पर्सन को बहुत याद आ रही है। ओके, और सोच सोच कर ये पर्सन बहुत उदास है, बहुत, ठीक है। मुझे ऐसा लग रहा है कि इनके उदासी के बारे में बिल्कुल जो भी इनके आसपास हैं, इनके फैमिली या जो लोग इनके पास हैं, उनको पता है कि ये पर्सन किस वजह से आज इतना उदास है, इनके उदासी के पीछे का कारण क्या है। पर वो क्या कर रहे हैं, भड़का रहे हैं, ब्रेन वॉश करने में बाज नहीं आ रहे हैं, ठीक है। फ़ायदा उठाने की कोशिश किया जा रहा है, ब्रेन वॉश करने की कोशिश किया जा रहा है, पर आपके पर्सन समझ गए हैं कि उनका इंटेंशंस क्या है। ओके, ये समझ गए हैं कि उनका ट्रू इंटेंशंस क्या है इनके लिए, आपके रिश्ते के लिए, और वो क्या कह रहे हैं। तो आपके पर्सन मुझे बिल्कुल खामोश दिखाई दे रहे हैं, बिल्कुल शांत दिखाई दे रहे हैं, कुछ नहीं कह रहे हैं वैसे वैसे लोगों को, ठीक है, पर उनका इरादा जो है समझ गए हैं अच्छा खासा, ठीक है। वो क्या चाहते थे, क्या करने की कोशिश किया है उन्होंने, ऑलरेडी क्या किया है, ये समझ गए हैं। कुछ लोग के लिए ऐसा हो सकता है कि ये फैमिली के लोग हैं, फैमिली के मेंबर हैं, ठीक है, ऐसा हो सकता है। या किसी तरह का लालच देना या लालच में ये पर्सन आ गए, ऐसा भी हो सकता है। ओके, कि अच्छी फैमिली आ रही है रिश्ते के लिए, या प्रॉपर्टी, मनी, ऐसा हुआ। हाँ, कुछ लोग तो ऐसा होता है, ठीक है। कुछ लोग को ये सुनने में काफ़ी अजीब लग रहा होगा, पर ये रियल में रियलिटी है, ये ये रीडिंग में आया है। पैसा, मनी, ये भी एक रीज़न हो सकता है आप दोनों के बीच दूरियाँ का, कि इनको ऐसा लगा कि इनको इनके फैमिली का जो नेम फेम है, प्रॉपर्टी है, वो नहीं मिल पाएगा। अगर ये पर्सन आपसे शादी करते हैं, आपसे मैरिज करते हैं, तो उनका सपोर्ट इनको नहीं मिल पाएगा। ओके, इनको चुनाव करना था, डिसीज़न लेना था, किसी एक को चुनना था, फैमिली या आपको, तो इन्होंने उनको चूज कर लिया, उनके बताए उन्होंने जहाँ कहा वहाँ शादी कर ली। और अब I think इस पर्सन के लाइफ में किसी तरह का प्रॉब्लम चल रही है, किसी के साथ नहीं जम रही है, नहीं बन रही है। ओके, या तो इनकी शादी टूटने के कगार पर है या तो ऑलरेडी टूट चुका है। ओके, अगर ये पर्सन सेल्फिश होकर कुछ करने जा रहे थे, कहीं शादी करने जा रहे थे, ये ऑलरेडी कर लिया है, तो मुझे किसी के साथ तो लड़ाई झगड़ा दिखाई दे रहा है इनका। ओके, कुछ दिन की रीडिंग में ये काफ़ी ज़्यादा आ रही है, किसी के साथ कन्फ्लिक्ट चल रहा है, कंटिन्यूसली चल रहा है। ओके, या तो इनका शादी टूटी है या टूटने के कगार पर है, टूटने जा रहा है। ओके, या इनकी फैमिली के साथ इनका काफ़ी ज़्यादा लड़ाई झगड़ा चल रहा है, क्योंकि इनको समझ आ गया है कौन कैसे हैं। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि इनकी फैमिली गलत है, उनके इंटेंशंस गलत है, नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं है। पर ऐसा हो सकता है कुछ लोग लेके आप दोनों हस्बैंड और वाइफ हो, ठीक है, या आप दोनों लवर्स भी हो, तो उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया और आज ये पर्सन खुश नहीं है, या उन्होंने जैसा कहा इस पर्सन ने करा, और अब इनका सिचुएशन ऐसा आ गया है कि कुछ प्रॉब्लम्स चल रही है, मेजर प्रॉब्लम्स चल रही है और ये पर्सन शांत हो गए हैं वहाँ पर, ठीक है। और इनका फैमिली है कि अभी भी कुछ कुछ ऐसे बातें कर रहे हैं जिससे आपके पर्सन काफ़ी मुझे यानी कि नाराज़ दिखाई दे रहे हैं उनके प्रति, ठीक है। इनको ऐसा लग रहा है कि जो भी इनके लाइफ में हुआ है उन्हीं की वजह से हुआ है, किसी तीसरे पर्सन की वजह से हुआ है। अगर उनके बात में नहीं आते तो आज इनके लाइफ में ऐसा नहीं होता, ये पर्सन आज ये फेस नहीं कर रहे होते। आपका जो ब्यूटीफुल रिलेशनशिप है, रिश्ता था, वो कोई तीसरे की वजह से टूटा या आप दोनों के भ्रम की वजह से टूटा, ट्रस्ट इशू की वजह से टूटा। क्यों भरोसा नहीं किया इन्होंने या आपने? इतना ब्यूटीफुल रिलेशनशिप को क्यों तोड़ा, क्यों भरोसा नहीं था? हो सकता है कि किसी एक पर्सन को ऐसा लगे कि ये जो शादी है नहीं, यानी कि आपका जो रिलेशनशिप है शादी तक नहीं पहुंच पाएगा, या अगर हो भी जाती है तो वो निभ नहीं पाएगी। इनको ऐसा लगा ना कि मैंने देखते आया है, मैं देखा है, एक्सपीरियंस मैंने किया है, अपने लाइफ में देखा है, फ्रेंड्स में या फैमिली में इन्होंने कुछ ऐसा एक्सपीरियंस किया हो सकता है जहाँ पर किसी का शादी निभ नहीं पाया या जो लव मैरिज था वो चल नहीं पाया, तो इन्होंने ऐसा सोच लिया कि हमारा भी नहीं चल पाएगा और डिसीजन इनका यही था, आपसे दूर जाना, दूरियां बना लेना। तो अभी पर्सन पछता रहे हैं, बहुत बड़ा पछतावा हुआ है आज इनको, ठीक है। और फिर से इनमें तमन्ना जगी है आपको पाने के, आपके साथ जो सपना देख रखा था वो पूरा करने का। या दोनों में से कोई एक मैरिड है तो फ्रेंड्स तो बनकर रह ही सकते हैं ऐसा, पर किसी भी तरह आपको अपने लाइफ में रखना है, आपके टच में रहना है। ओके, फिर से तमन्ना जगी है आपके करीब आने का, आपको आपके टच में रहने का, ओके, या आपके साथ लाइफ को कंटिन्यू करने का, फिर से रिलेशनशिप में आने का, आपके साथ आगे बढ़ने का। हस्बैंड और वाइफ भी हो सकते हैं कुछ लोग। तो चलो अगर यहाँ नहीं बन पा रहा है तो कहीं और चलकर अपना अलग से दुनिया बसाते हैं, ऐसा आपके हस्बैंड या वाइफ कह सकते हैं आपको। ओके, तो मुझे आपके हस्बैंड या वाइफ आप दोनों मुझे साथ में आते हुए दिखाई दे रहे हो, ठीक है। जिनको भी डिसीजन लेने का, एक्शन लेने की ज़रूरत है वो ले से, ठीक है। अगर इनको ज़रूरत है तो ये लेंगे, अगर आपको ज़रूरत है तो आप ले से, क्योंकि इस पर्सन को वेट है, इंतज़ार है। अगर आपकी तरफ से किसी तरह का प्रॉब्लम चल रही है तो वो सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। इस पर्सन को इंतज़ार है, वेट है कि आप कब एक्शन लोगे, कब स्टेप लोगे, कब इनके पास आओगे। ओके, तो जिनको भी ज़रूरत है, ये मत देखिए कि वो एक्शन ले, वो स्टैंड ले से ले तभी देखेंगे, तभी हम साथ में आएंगे। नहीं, जिनको भी ज़रूरत है वो ले से। अगर आपने ऑलरेडी ले लिया है तो ठीक है, आप स्टॉप कर सकते हो, पर अगर आपको लेने की ज़रूरत है, एक्शन लेने की, स्टैंड लेने की ज़रूरत है तो लीजिए, क्योंकि ये पर्सन इंतज़ार कर रहे हैं, वेट कर रहे हैं। अगर ये आपके राइट पार्टनर हैं तो आप देखिए, अगर इनके साथ आपका रिलेशनशिप सही है, सही चला है तो आप ले सकते हो। ओके, मैं उन लोगों के लिए नहीं कह रही हूँ जिनके पार्टनर चाहते ही नहीं हैं अभी इस वक्त, थोड़ा सा टाइम दे से। ओके, सब कुछ समझ आ जाएगी उनको भी और आपको भी कि क्या करना है और किस ओर जा रहा है ये रिलेशनशिप और क्या करना है आगे, दोनों को ही क्लैरिटी मिल जाएगी। ओके, तो ये है गाइस आपकी रीडिंग। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट रीडिंग में। Bye, take care.